दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग John Milton का एक वर्क डिस्कस करेंगे, Samson Agonistes. ये एक पोएम है दोस्तों, एक ऐसा ड्रामा जिसे परफॉर्म करने के लिए नहीं लिखा जाता बल्कि पढ़ने के लिए लिखा जाता है। तो बड़ा कमाल का ड्रामा है, इसकी पूरी स्टोरी, पूरी समरी डिस्कस करूंगा। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
दोस्तों, हमारी कहानी का मेन कैरेक्टर है सैमसन। इस कहानी का नाम है Samson Agonistes. सैमसन का जो कैरेक्टर है इसके बारे में थोड़ा सा आपको बताता हूँ। इसमें और हमारे राइटर John Milton में काफ़ी सिमिलरिटीज़ आपको देखने को मिलेगी। देखो, पहली चीज़ तो ये कि जैसे John Milton को भगवान में बहुत विश्वास था, वैसे ही इस कैरेक्टर सैमसन को भी भगवान में बहुत विश्वास था। दूसरी चीज़ ये कि सैमसन अपनी लाइफ के एंड के टाइम में अंधा हो गया था। सेम टू सेम हमारे राइटर जो है John Milton, वो भी एंड के टाइम पर ब्लाइंड हो गए थे। दूसरी सिमिलरिटी ये है कि इस कहानी का मेन कैरेक्टर सैमसन जो है उसको भगवान ने बहुत सी ताकतें दी थी। इसमें से एक ताकत ये थी कि उसके बाल जब तक लंबे लंबे रहेंगे तब तक उसे कोई हरा नहीं पाएगा। सेम हमारे राइटर जो थे John Milton, उनको भी लंबे लंबे बाल रखने की आदत थी। तो अब मैं आपको थोड़ा इस कैरेक्टर के बारे में बताता हूँ। ये एक ऐसा कैरेक्टर है जिसने फ़िलिस्तीनी औरत डेलिला से शादी की थी। ये खुद इज़राइल का रहने वाला है और उस औरत डेलिला ने इसको धोखा दिया, एक नौकर से कहकर सोते वक्त इसके बाल, जिन बालों में इसकी ताकत थी, उसके बाल कटवा दिए। दरअसल जिस भगवान में विश्वास था सैमसन को, उस भगवान ने ही सैमसन से कहा था कि तुम्हें एक फ़िलिस्तीनी औरत से शादी करनी है। फ़िलिस्तीन और इज़राइल की काफ़ी लंबे टाइम से दुश्मनी चलती आ रही थी, तो उसी दुश्मनी के चलते उसने भगवान की बात को अनदेखा ना करते हुए फ़िलिस्तीनी औरत से शादी की। चलिए मैं प्लॉट शुरू करता हूँ, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। कहानी शुरू करता हूँ। तो कहानी शुरू होती है Samson Agonistes की, कि सैमसन जो है हमारी इस कहानी का हीरो, वो गाज़ा की जेल में बंद है। फ़िलिस्तीनियों ने उसे कैद कर रखा है, उसकी आंखें निकाल ली है और वो अंधा होकर एक कालकोठरी में यहाँ वहाँ भटक रहा है। उसे दुख तो है अपनी सिचुएशन पर कि वो कभी क्या होता था और क्या हो गया। उसने अपनी ज़िंदगी में बहुत बड़े-बड़े कारनामे किए थे। साथ ही साथ वो ये भी सोचता है कि भगवान का क्या यही प्लान था कि एक दिन जो उसने एक औरत को अपनी कमज़ोरी कमज़ोरी बताई, शायद अपनी बीवी की बात कर रहा है, उसकी सज़ा इस तरह उसे जेल की काल कोठरी में रहकर चुकानी पड़ेगी। उसके अकेलेपन का एक ही साथी है, वो है ये अंधेरी कालकोठरी और उसका ये अंधापन जो उससे बर्दाश्त नहीं हो रहा। अंधापन जीते जी मौत के बराबर है, ऐसा बोलते हैं John Milton इस कैरेक्टर के ज़रिए, खासकर ऐसे इंसान के लिए जिसकी पहले आंखें रह चुकी थी और बाद में वो अंधा हुआ, कि पहले उसने दुनिया देख ली थी और बाद में वो अंधा हुआ। अब उस कालकोठरी में कुछ लोगों का ग्रुप सैमसन से मिलने के लिए आता है।
जिस ग्रुप को इस प्ले में कॉरस बोला गया है दोस्तों। कॉरस पहले ग्रीक टाइम पर यूज़ होते थे प्ले बताने के लिए। मिल्टन ने भी कॉरस का यूज़ किया, एक तो अपनी इंटेलिजेंस दिखाने के लिए कि मैंने ग्रीक ड्रामास को, ग्रीक प्लेस को बहुत ही क्लोजली पढ़ रखा है। दूसरा ये कि ये ग्रीक टच देना चाहते थे, ठीक है। तो यहाँ पर कॉरस आता है। जब कॉरस, वो लोगों का ग्रुप, सैमसन को देखता है तो उन्हें यकीन ही नहीं होता कि वास्तव में ये वही सैमसन है क्या जो अपने पुराने बहादुरी के कामों के लिए जाना जाता था। वो लोग बस वहाँ बैठकर उसके पुराने बहादुरी के कामों की बातें करते हैं कि तुम बिना हथियारों के शेर को मार दिया करते थे, हज़ारों फ़िलिस्तीनियों को तुमने मारा था। उन्हें रोना आता है कि उनके बहादुर सैमसन का ये क्या हाल हो गया। अब यहाँ हमें ये समझना है कि सैमसन की हिस्ट्री क्या थी जो आज ये इस सिचुएशन में पहुँच गया। अब जब कॉरस यहाँ पर आ जाता है तो सैमसन के फादर भी यहाँ पर आते हैं कालकोठरी में। इसके फादर का नाम है मैनोआ, ठीक है, आप नाम नोट कर लो, इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है मैनोआ। इसके फादर जब यहाँ पर आते हैं वो अपने बेटे की ये हालत देखकर बड़ा दुखी होते हैं। देखो मिल्टन ने इस कहानी को बड़े अनोखे तरीके से शुरू किया है। उस टाइम के हिसाब से काफ़ी अलग तरीके से शुरू किया था कि पहले एंड बताया जा रहा है, ज़िंदगी के आखिरी सालों को बताया जा रहा है सैमसन के। बेसिकली कहानी शुरू होती है बचपन से कि बच्चा बड़ा हुआ, उसने बहादुरी के काम किए, कितनों को मारा, उसके बाद में ये हाल हुआ, उसके बाद वो कालकोठरी में पहुंचा। लेकिन यहाँ पर उल्टा शुरू कर रहे हैं कहानी को। क्रिटिक्स हमेशा सैमसन को खुद मिल्टन से कंपेयर करते हैं कि उनकी ज़िंदगी के आखिरी साल भी कुछ ऐसे ही थे। उन्होंने भी अपना ज़्यादातर टाइम अंधेरी जगहों पर गुजारा, अंधे रहकर, मतलब उनकी आंखें जा चुकी थी और उनके वर्क्स भी कोई और ही लिखता था। इतना कुछ होने के बावजूद भी यहाँ पर हमारे कैरेक्टर सैमसन का भगवान में विश्वास जो है वो जस का तस बना हुआ है, मतलब उसका विश्वास भगवान से डगमगाया नहीं। कहानी को आगे बढ़ाते हैं तो मैनोआ जब यहाँ पर आता है, वो जो सैमसन का बाप है, अपने बेटे से मिलने आता है, बड़ा दुखी होता है। सैमसन अपने बाप से कहता है कि जो कुछ भी हुआ उसके लिए मैं खुद जिम्मेदार हूँ। उसी ने अपनी पत्नी को अपना सीक्रेट बताया कि मेरे बालों में मेरी ताकत है। मतलब पहले उसकी बीवी को ये चीज़ पता नहीं थी, शायद फिलिस्तीनियों ने ही इसकी बीवी से शादी इसकी इसलिए करवाई थी ताकि इसको पता चले। वो यहाँ पर सैमसन एक चीज़ और बोलता है कि इसकी जो पहली पत्नी थी ना, तिम्ना नाम था उसका, उसने भी सैमसन को धोखा दिया था और दूसरी पत्नी ने भी वही किया। उसे अफसोस इस बात का था कि औरतों के पीछे वो इतना दीवाना हो गया, औरतों की गलती नहीं मानता, वो कहता है कि औरतों के पीछे वो इतना दीवाना हो गया कि अपनी ताकत का रहस्य भी खोल दिया। सैमसन का फादर जो है मनोआ, वो सैमसन से बोलता है कि बेटा आज रात फिलिस्तीनी तुम्हें कैद करने का जश्न मनाने वाले हैं।
इजरायलियों के लिए ये बड़ी शर्म की बात होगी। दरअसल ये सैमसन जो है, मैंने आपको बताया इजराइल का है। तो वो कहता है, सैमसन का फादर क्या बोलता है कि तुम्हें कैद करने का जश्न मनाने वाले हैं ये लोग, इनका एक गॉड है डैगन, उसकी पूजा करेंगे ये लोग। तो ये अपने बेटे को बोलता है मैनोआ कि बेटा मैंने कुछ करप्ट फिलिस्तीनियों से बात कर ली है, उनको कुछ पैसे खिलाकर तुम्हें यहाँ से छुड़वा लूँगा। लेकिन सैमसन अपने बाप से बोलता है कि आप परेशान मत होइए, इन सब की कोई ज़रूरत नहीं, इस सब की कोई ज़रूरत नहीं। सैमसन का बाप उससे एक ही चीज़ बोलता है कि बेटा क्यों अपनी जान लेने पर तुला हुआ है, भाग चल यहाँ से। तो सैमसन बोलता है कि पप्पा यही तो मजबूत होने का वक्त है कि अभी भी अगर मैंने कायरता दिखाई तो जीने का क्या मतलब है अगर मैं यहाँ से भाग गया तो। अगर मैं यहाँ से छूटकर वापस इज़राइल भी चला गया तो उन लोगों पर बोझ बन जाऊँगा, क्योंकि मेरी आंखें तो है ही नहीं। सैमसन का बाप एक बार फिर से बोलता है कि ऊपर वाला अब भी तुझे बचा सकता है, तुझे तेरी पुरानी शक्तियाँ वापस मिल सकती है। लेकिन सैमसन बोलता है कि मुझे लगता है कि यही मेरी किस्मत है। ऐसे में कॉरस बोलता है कि ऐसी सिचुएशन में भी अगर इंसान सब्र रख सकता है वही सच्चा सब्र है, क्योंकि बातें तो सभी करते हैं। कॉरस भगवान से प्रार्थना करता है कि सैमसन को और ज़्यादा तकलीफ ना दे, चाहे उसकी ज़िंदगी ख़त्म कर दे, लेकिन और ज़्यादा उसे तकलीफ ना दे। अब देखो दोस्तों, एक एक करके सैमसन से मिलने लोग आ रहे हैं। पहले कॉरस आया, फिर उसका फादर आया, अब सैमसन से मिलने आई उसकी दूसरी पत्नी डेलिला। डेलिला वही औरत जिसने इसे धोखा दिया था, लेकिन सैमसन अपनी सिचुएशन का जिम्मेदार इसे नहीं मानता बल्कि खुद को मानता, मैंने आपको बताया था। तो ये तो पहली अच्छाई है इसकी कि इसने अपनी सिचुएशन का जिम्मेदार अपनी बीवी को नहीं बल्कि खुद को माना। और दूसरी अच्छाई ये कि भगवान पर अभी भी इसका भरोसा भरोसा बना हुआ है, उठा नहीं है। तक कि कॉरस का भरोसा भी भगवान से उठ गया कि ऊपर वाला उसी को सजा देता है, उसी की परीक्षा लेता है जो लोगों का भलो भला करने में लगे रहते हैं। भगवान में विश्वास करना कोई आसान रास्ता नहीं होता। अक्सर सुना होगा आपने, लोग कहते हैं कि ऊपर वाला उसी की परीक्षा लेता है जो लोग अच्छे होते हैं। तो यहाँ पर कॉरस के पॉइंट ऑफ व्यू से सैमसन एक अच्छा आदमी है। तो अब यहाँ पर डेलिला आती है, एक बार आप उसका पॉइंट ऑफ व्यू भी सुन लो। यहाँ पर मिल्टन ने उसका पॉइंट ऑफ व्यू भी रखा है। जब सैमसन को पता चलता है उसकी बीवी डेलिला उससे मिलने आ रही है जेल में, कालकोठरी में, तो वो मना कर देता है। वो चाहता ही नहीं है कि उसकी वाइफ उसके पास आए, लेकिन उसकी वाइफ डेलिला उसके पास आ जाती है और सैमसन से माफ़ी मांगती है कि सैमसन मुझे माफ़ कर दो। उसे वहाँ से चले जाने के लिए कहता है, लेकिन ये कहती है कि तुमने मुझ पर भरोसा करके एक गलती की, तुमने मुझ पर भरोसा किया, ये तुम्हारी गलती थी।
देखो, यहाँ पर डलेला क्या बोलती है, गौर से सुनना। वो कहती है कि फ़िलिस्तीनी चाहे तो तुम्हें मार सकते थे, तुम्हें मार देते, लेकिन उन्होंने तुम्हें नहीं मारा क्योंकि मैंने उनसे वादा लिया था कि वो लोग तुम्हें कैद करेंगे, मारेंगे नहीं। वो एक और दलील देती है कि मैंने तुम्हें कैद इसलिए करवाया क्योंकि मैं अपने लोगों की सेफ्टी चाहती थी। अगर तुम कैद ना होते तो न जाने कितने ही फ़िलिस्तीनियों की जाने जाती। लेकिन सैमसन बोला कि तुम झूठ बोलती हो, तुम अगर वाकई मुझसे सच्चा प्यार करती तो मुझे कभी धोखा नहीं देती, क्योंकि शादी के बाद इज़राइल तुम्हारा असली देश था, फ़िलिस्तीन नहीं। फ़िलिस्तीन से तुम्हारा संबंध क्या रहा जब तुमने मुझसे शादी कर ली? तो डलीला ने सब कुछ भूलते हुए अपने पति से कहा कि मैं फ़िलिस्तीनियों सरदारों से बातें बात करूंगी और तुम्हें यहाँ से रिहा करवाऊंगी, फिर हम दोनों साथ में रहेंगे। इस पर सैमसन ने इस ऑफ़र को रिजेक्ट करते हुए कहा, डलीला से कुछ ऐसे कड़वे शब्द बोले कि दिल में जाकर सीधा घुसे। उसने कहा कि जो औरत मुझे अच्छा भला होने पर धोखा दे सकती है वो मेरे अंधेपन में मेरा क्या हाल करेगी। अब डलीला भी एक औरत थी। इस रिजेक्शन के बाद वो चुपचाप मुंह बंद करके वहां से जा कैसे सकती थी। यदि वो भी जवाब देकर गई कि कोई बात नहीं, अगर ऐसा है तो भले ही आज इजराइल में मुझे गाली मिल रही हो, लेकिन फ़िलिस्तीन में लोग मुझे देवी की तरह पूजेंगे क्योंकि मैंने तुम्हें पकड़वाया है। सड़ो यहीं पर, तुम इसी लायक हो और मैं उस फेम को एंजॉय करूंगी जो आज मेरे देश फ़िलिस्तीन में मुझे मिल रही है तुम्हें पकड़वा कर। और ऐसा बोलकर वहाँ से चली जाती है। देखो, उसके जाने के बाद गौरस इससे पूछता है, किससे? सैमसन से, कि औरतें इतना धोखेबाज क्यों होती हैं। देखो दोस्तों, यहाँ पर मिल्टन का औरतों को लेकर जो ये पॉइंट ऑफ व्यू था वो मुझे अच्छा नहीं लगता था। अगर आप दो चार औरतों को ऐसा देख लेते हो तो आप पूरी दुनिया की औरतों को जज करने लगोगे, ये तो गलत बात है ना, क्योंकि आपको पैदा करने वाली भी एक औरत ही है। देखो, अब डलीला आई, इसके बाद में कौरस सैमसन से कहता है कि तूफान आ रहा है। तूफान का मतलब यहाँ पर एक जायंट से है, जायंट का नाम है हेरेफा। देखो, ये एक बड़ा ताकतवर आदमी है, साइज में बहुत बड़ा है, जिसने पहले सैमसन के काफ़ी कारनामों के बारे में सुना था कि फ़िलिस्तीन, इज़राइल का एक आदमी है, बहुत खतरनाक तरीके से लोगों को मारता है। तो इसके मन में भी एक्साइटमेंट थी हेरेफा के मन में कि आकर ऐसे आदमी को देखे कि कौन आदमी है। लेकिन जब ये कमज़ोर कैद में जाकर कमज़ोर सैमसन को देखता है तो इसे बड़ा अजीब लगता है। वो अपना कंपैरिजन उससे करने लगता है कि तुम हो सैमसन। वो एक तरीके से सैमसन का मजाक उड़ाता है। तो इस मजाक को सुनकर सैमसन भी उससे बोलता है कि मैं बिना कवच के तुमसे लड़ सकता हूँ, अब भी अंधा होने के बावजूद भी, मुझे एक मौका तो दो। तो हेरेफा मना कर देता है कि मैं निहत्थे आदमी से कभी लड़ाई नहीं करता, और वहाँ से चला जाता है।
देखो, सैमसन को यहाँ पर भरोसा था कि वो हैरफा को हरा सकता है। रीज़न ये कि हैरफा राक्षस की पूजा करता है और वो भगवान की। यहाँ पर फिर से वो भगवान में विश्वास दिखाते हैं मिल्टन। से ही वो वहाँ से गया तो कॉरस ने इससे बोला सैमसन से कि अब जो तुमने इसको बोला हैरफा को, वो सीधा जाकर ये बात फ़िलिस्तीनी सरदार सरदारों को बोलेगा। तो सैमसन बोला कि कुछ नहीं बोलेगा क्योंकि लड़ने का ऑफ़र उसने रिजेक्ट किया है, मैंने नहीं, वो डर गया है, इसलिए वो कुछ नहीं बोलेगा। अब दोस्तों कहानी का एंड का सीन आ जाता है। एक आदमी आता है फ़िलिस्तीनियों में से और आकर सैमसन के पास दावत में उसको इनवाइट करता है, सैमसन को दावत में इनवाइट करता है, तो सैमसन मना कर देता है। और ये रिजेक्शन फ़िलिस्तीनियों को पसंद नहीं आया कि अभी तू उस सिचुएशन में नहीं है कि हमारा ऑफ़र रिजेक्ट करे। एक बार फिर से सैमसन से पूछने आते हैं कि दावत में आएगा, तो इस बार वो राज़ी हो जाता है। पहली बार उसने मना इसलिए कर लिया था, कर दिया था क्योंकि फ़िलिस्तीनियों के लिए वो एक एंटरटेनमेंट का साधन नहीं बनना चाहता कि जाकर विदूषक की तरह सबको हंसाए। वो जाता है दावत में, जैसे ही वहाँ पर पहुँचता है तो भीड़ उसे देखकर खुशी से पागल हो जाती है, जैसे कोई हीरो आया हो। भीड़ का शोर दूर दूर तक सुनाई देता है, यहाँ तक कि सैमसन का जो फादर था वो फ़िलिस्तीनियों के साथ में डील कर रहा था कि कैसे सैमसन को बाहर निकाला जाए, उस तक वो आवाज़ जाती है, उस तक वो शोर जाता है। अब मेनोआ यानी कि सैमसन का फादर जब डील करने में लगा रहता है तो सैमसन को छुड़वाने के लिए डील करने में लगा रहता है, तो अचानक फिर से आवाज़ आती है लोगों के चिल्लाने की। यहाँ पर ये चिल्लाने की आवाज़ दूसरी थी, ऐसा लग रहा था जैसे सैमसन लोगों को मार रहा है। अब कॉरस आके सैमसन के बाप को बताता है कि सारे फ़िलिस्तीनी मारे गए, छत के नीचे दबकर मर गए, सैमसन भी मर गया। देखो, सैमसन को एक खंबे के पास ले जाकर बैठाया गया उस दावत में, उसने वो खंबा उखाड़ दिया। दरअसल सैमसन के बाल जो थे जिनमें उसकी ताकत थी वो अब थोड़े से बड़े हो गए थे, तो उसकी ताकत भी वापस आ गई थी। और सैमसन की मौत के साथ ये नाटक खत्म होता है। और इस नाटक के एंड में कॉरस कहता है कि भगवान उन लोगों के साथ कभी गलत नहीं करते जो भगवान में बहुत मानते हैं। और यहीं पर यह नाटक खत्म होता है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ इस छोटी सी वीडियो से आपको ये नाटक समझ में आया होगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये पूरा ड्रामा समझ में आया होगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।